हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ सभी अच्छे होंगे। मैं राहुल देसवाल एक बार फिर से आप सभी का पीडब्ल्यू TOPTAK पर स्वागत करता हूँ। तो बच्चों, रेलवे ने छात्रों के साथ किया खेल, किया धोखा। छात्र क्यों कर रहे हैं प्रदर्शन और क्यों उनके पास मैसेज आ रहा है नो पैनल नो पोस्ट, तो इसके बारे में जानते हैं। तो अगर आप यहां पर देखोगे तो यहां पर साफ साफ एक न्यूज़पेपर छपा हुआ है, रेलवे भर्ती प्रकोष्ठ दफ्तर के बाहर गरजे अभ्यर्थी नारेबाजी। अब देखते हैं क्या है ये पूरा का पूरा केस। उससे पहले मेरे प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सभी की एक डिमांड रहती है कि रोज रात नौ बजे क्लास आनी चाहिए, तो आज से डेली क्लास आएंगे आपके रात नौ बजे। साथ ही साथ उसके अलावा मेरे प्यारे बच्चों बहुत सारे बैचेस हैं जो हमारे पीडब्ल्यू ऐप पर चल रहे हैं, रेलवे के बहुत सारे, इनमें तीन चार बैच के नाम और नहीं है, जाओगे तो वहां पे सारे मिल जाएंगे। कैसे जाना है बस लिंक डिस्क्रिप्शन में कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। आते हैं पूरे मामले को जानते हैं क्या है वो मामला। यहाँ पर आते हैं, आपको पता है कि रेलवे ने एक लाख से ज़्यादा भर्तियां निकाली थी। अब आप सोचिए एक लाख भर्तियां निकाली हो पर उस एक लाख पर वो सभी बच्चों को ना लें तो दुख तो होता है। अगर इस चीज़ को आप यहाँ पर पढ़ते हो तो देखो क्या लिखा है, रेलवे भर्ती प्रकोष्ठ आरआरसी दफ्तर के बाहर रेलवे ग्रुप डी की परीक्षा दे चुके अभ्यर्थियों ने मंगलवार को प्रदर्शन किया। अभ्यर्थियों का कहना था कि ग्रुप डी की भर्ती के लिए उनका चयन हुआ, चयन हो गया उनका, समझ रहे हो, देखना कितना बड़ा दुख है इनके साथ। मेडिकल भी वे फिट है, लेकिन अभिलेखीय सत्यापन के लिए महीनों से पैनल गठित नहीं किया जा रहा है। वहां बताया जा रहा है कि पद खत्म हो गए हैं, जबकि ग्रुप डी के 575 पद अभी रिक्त हैं। जैसे सिर्फ एक ये जोनल की बात है, एक एक, एक जोन की, सबकी बात नहीं हो रही, तो ऐसे ऐसे बहुत सारी जगह ऐसी गड़बड़ हो रही होगी। तो 575 अभी पद खाली हैं। देखो दरअसल आरआरसी की ओर से वर्ष 2019 में 4730 पदों की भर्ती शुरू हुई, बाद में इसे 4651 पदों पर संशोधित किया गया। वर्ष 2022 में सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट परीक्षा हुई, तब एक पद के सापेक्ष तीन गुना 13202 अभ्यर्थी दिसंबर 2022 में सफल हुए। इसे थोड़ा बड़ा कर देते हैं जिससे आप थोड़ा सा आप भी खुद भी साफ साफ देख पाओगे, ठीक है। सफल हुए। उन सभी की शारीरिक दक्षता परीक्षा D A S A ground Prayagraj में हुई, ग्राउंड प्रयागराज में हुई। इसमें 799 अभ्यर्थी दौड़ में पास हुए, 7995, ठीक है, पास हुए। इसमें चिकित्सीय परीक्षण के लिए 4651 लोगों को बुलाया गया, चिकित्सीय परीक्षण के लिए 4651 लोगों को बुलाया गया। इसमें कुछ अनुपस्थित हुए तो 114 चिकित्सीय परीक्षण में फेल हो गए। बाद में कुल 4076 अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया। इस तरह से आगे का, इस तरह से जितनी पोस्ट थी उसके सापेक्ष एक एक अभ्यर्थी को बुलाया गया था। इसमें अधिकांश बच्चे ए टू ए थ्री बी, एक सेकंड थोड़ा सा इसको एक सेकंड रुकिए, आ जाइए, इसको थोड़ा सा इस तरह से, जिस एक सेकंड लो।
आ जाइए। तो जितनी पोस्ट थी फिर यहाँ पे थे बच्चे ए टू ए थ्री, मतलब मेडिकली भी फिट थे, ऐसा नहीं कि बहुत मेडिकल की वजह से बहुत सारे बच्चों को परेशान किया गया था, तो मेडिकल वाली भी दिक्कत नहीं थी। अधिकांश बच्चे A two A three B one चिकित्सीय स्टैंडर्ड को पास कर चुके हैं। इस स्टैंडर्ड के तहत अभ्यर्थी प्रत्येक पद के लिए अर्हता रखते हैं, यानी कि यार हंड्रेड परसेंट उन्हें जॉब मिलनी चाहिए। तो पेपर पास कर लिया, मेडिकल भी फिट है, सब कुछ उनका अपना हो चुका है, बट फिर भी और पद भी हैं तब भी उन्हें नहीं लिया जा रहा। ऐसे में उन्हें किसी पद के लिए यह कहकर नकारा नहीं जा सकता कि बोर्ड के पास पद नहीं है। 500 से अधिक पद खाली होने के बावजूद, क्योंकि टोटल जो बच्चे पहुंचे हैं उसकी वजह से 500 अभी भी वहां पर वैकेंट हैं, पोस्ट खाली पड़ी हैं, बट फिर भी उन 500 पर बच्चों को ना रखने की जगह कह रहा कहा गया है कि भाई यहाँ पर कोई वैकेंसी नहीं है, कोई पोस्ट नहीं है, ठीक है। अधिक खाली होने के बावजूद लगभग 150 अभ्यर्थियों को नो पोस्ट पद नहीं है बताकर अंतिम चयन से बाहर कर दिया गया है। अब हताश अभ्यर्थी अपना चयन न होने का कारण पूछने के लिए पिछले चार दिनों से पहुंच रहे हैं। अब यार सब कुछ अंदर वैकेंसी है, उन्होंने मेहनत भी करी, ऊपर से चार साल बाद तो तुम जॉब दे रहे हो, उसके बाद ये मतलब चीज़ें हो रही हैं, तो बच्चा दुखी तो हो ही जाता है। लेकिन पिछले चार दिनों से पहुंच रहे हैं, लेकिन चेयरमैन अनुराग सचान उनसे नहीं मिल रहे, ठीक है। एक चीज़ और देखो, E W S E W U A S के सर्वाधिक अभ्यर्थी बाहर। आरआरसी ग्रुप डी की इस भर्ती में सबसे ज्यादा नुकसान आर्थिक रूप से पिछड़े ई डब्ल्यू ए एस अभ्यर्थियों को हुआ है। तकरीबन 100 अभ्यर्थी इसी वर्ग के हैं। अधिकांश के पास दो ही मैसेज आए हैं, एक नो पोस्ट, दूसरा नो इम्पैनलमेंट। इसे लेकर अभ्यर्थियों में खासी नाराजगी है। तो बच्चों ये थोड़ा सा मतलब सोचने वाला मुद्दा है। मैं तो यही कहूँगा इस वीडियो को उन तक पहुंचाइए जो ऊपर वाले लोग होते हैं, जो हाई पोस्ट पर बैठे रहते हैं, जिससे कि वो इनको समझा पाएँ कि जब वो वैकेंसी, जो वो पोस्ट है जो खाली है, वो इन्हीं बच्चों के लिए हैं, तो क्यों नहीं दी जा रही। भाई एक बच्चा जो चार, पहले तो देखो आपने चार साल बाद एग्जाम कराया, इतनी सारी गलतियां करी और अब इतनी बड़ी गलती करोगे तो कैसे काम चलेगा, ठीक है। एक तो इतने दिन हो गए आपको, एक तो नई वैकेंसी जल्दी से जल्दी दीजिए, ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है। ऊपर से बच्चे परेशान नहीं होने चाहिए, क्योंकि देखो आप उन्हीं की है वो सीट, उन्हीं के लिए उन्होंने मेहनत करी, तो उनका पूरा हक बनता है। और अगर हाँ फेल वेल होते तो भाई अलग बात थी, वो पास हुए हैं, उन्होंने मेडिकल वेडिकल सब क्लियर करा है, तो उनका हक बनता है और उस हक को वो मिलना चाहिए भाई उन्हें, ठीक है गाइस। और साथ में कोई भी बच्चा मेरे प्यारे बच्चों अगर पढ़ना चाहता है तो पी डब्ल्यू ऐप पर हमारे बैच चल रहे हैं। उसके अलावा रात नौ बजे, आज आठ बजे क्लास आएगी भयंकर सी, तो उस क्लास को लेना ना भूले सही बच्चे, भयंकर सी क्लास आएगी, ठीक है गाइस। तो मिलते हैं मेरे प्यारे बच्चों आज वैसे डेली रात नौ बजे और आज आठ बजे राहुल देसवाल मैथ्स पी डब्ल्यू के साथ। बाय, लव you, जय हिंद, जय भारत।